कि भाज़पा के मुख्यमंत्री खटर साहब ये कह रहे हैं कि वह इंच नाओं में नब्बे मैं से सतर सीटें जीतेंगे जब कि आप दावा किया कि इस बार कुलट फेर होगा और आप यानि कि कांग्रेस कम से कम पिशतर सीटें जीतेंगी और सरकार बनाईगी पर मेरा हर्याना कंग्रेस में सबसे बड़े नेता के रूप में पूर मुख्यमंत्री भुपेंदर सिंग हुगडा का नाम लिया जाता है परंतु भुपेंदर सिंग हुगडा सर्वमान्य नेता नहीं है और वो सर्वमान्य नेता नहीं है ऐसे में एक लीडर्शिप का अभाव इस समय हरियाना में कांग्रेस में इस पर्ष्ट रूप से दिख रहा है तो फिर आप कैसे 75 सी जीतने का दावा कर रहे हैं देखिए राहुल गांदी जी कि नेतरतों में हरियाना में देखो पूरे स्टेट में हर पार्टी में होता है ठोड़ा गौत कंपिटीशन सब कामन करता मैं आगे बढ़ूं लेकि में सब हमारे हरियाना के नेता माने यह सबी जितने में सिन्य लीडर्स हैं ऺ कि onka का म मन-ằrष्ट म के ने जो इनों-नोंका जो विचार से शन्य का प्रीट के सब से अलग काम कर नहुं पार्टी के लिए काम कर रहें चाहे मुपेंदर तोरजी प्रेडेंट, PCC, हर्याना है, चाहिए सुर्जेवाला सहाब है, जो भी senior leaders हैं, वो अपने फिल्ड में, पार्टी के लिए मिलकुल अच्छे से काम कर रहे हैं, ठीक है, लोग सबाजी तुनाओंगे मैं मानता हूं, उसके सामने हुई भी है, रिजल्ट आए हैं, आप चोकर साब आप ये कह रहे हैं कि, जो मैं आपकी वाद से समझा की, नेताओं में मद्भेद हो सकते हैं, मगर मन्भेद नहीं है, और वो पार्टी के लिए काम करते हैं, देखे, सचा ही ये है कि 2014 में, शायद फरवरी 2014 में, अशोग तंवर जी को पार्टी अध्यक्ष बनाय गई, और ये भी कहा जाता और ये सचाई भी है कि, इन छे बरसों के दारान अशोग तंवर ब्लॉक और जिला इस तरकी कमीटियों तक का गटन नहीं कर सके हैं, और हर्याना की राजनीती को समझने वाले, चाहे वो हम हो, या कोई भी वेक्टी हो, हर्याना की राजनीती से जो तालोग रखता है, वो जानता है कि, तंवर और हुड़ा अलग अलग पोल्स हैं, धुरू हैं, तो मेरा प्रशनी यह है कि, ऐसे में आप कह रहे हैं कि मदवेद हैं, मगर मनवेद नहीं है, मगर मनवेद भी इस पस्ट रूप से जलक रहा है, तो कांग्रेस में जब ली किसको PCC बनाना, किसको WORKी PCC बनाना, कि हाई कमान का जिम्मेवारी मनची, को करेगे जल्दी, जास सुनने में आ रहा है, तो अच्छा है, सभी नेता काम करते, मैं किसकी बारे में नहीं कहना चाहूंगा, आप सभी का स्वागत करते हैं, लेकिन… तो ऐसे में क्या आप भी मानेंगे कि हर्याणा कांग्रिस में सब कुछ सही नहीं चल रहा है और गुडबाजी चरम पर है नी देखिए गुडबाजी तो हर पार्टी में होती है छोटा मोटा छोटा मोटा लेकि मैं पहले भी कायब चुक हूँ आपसे ठीक है विचारों की ल अजियन आपने स्टार्ट कर रखा है और चोकर साब एक दिशा की और खीच रहे हैं और हुड़ा साब एक दिशा की और तवर साब एक दिशा की और शैल जा एक दिशा की और और किरंट चौदरी एक दिशा की और तो गाड़ी तो हिलेगी नहीं दिशा एक है दिशा एक है हन्यान में कानल स्थापी तो हमारी सकार बने चोकर साब ने कहा है कि दिशा एक है तो चोकर साब मैं जानना चाहूँगा कि नौ जून को इसी नौ जून को करारी शिकस जब लोकसवा चुनाव में मिली उसके बाद पूर्वसियम गुपेंदर जिंग हुड़ा जी ने अपने हावास में एक मीटिंग बुलाई और उस मीटिंग में अगर मैं गलत नहीं हूँ आप भी वहां मौजूद रहोगे सब्सक्राइब करेंड़ जो आपके बाकी चारे उसमें उपस्तित नहीं थे जी अब मेरा प्रatk जै कि सतरा है सतरा मैं से चार या पांच उप्राइब नहीं थे चलिए कोइब आख लिए कोई बात नहीं और इससे पहले आपको याद होगा और सभी को याद है पुरे देश ने देखा कि जब आपके केंद्री प्रभारी आजाद साब ने मीटिंग बुलाई तो उनके समक्ष जबकि आजाद साब शायद विधान सवा का एक ब्लूप्रिंट लेकर आए थे उनके समक्ष हुड़ा और तवर के समर्थक भिड़ गया और यहां तक की अशोग तवर को कहना पड़ा कि उसको गोली मार तो यह मीडिया में भी चला तो ऐसे में मद्भेद की बात नहीं है मगर मन्भेद की बात सामने आ रही है कि दोनों बिलकुल एंटी कैम्प हो चुके हैं देखिए गुलाम सब्सक्राइब से पहले हमारे सभी नेता घंजी का आप नाम ले रहे हैं सभी एक एक रत में स्वार हों हम भी थे सभी नेता उस रत में स्वार थे लेकि जहां तक वो पेंदर सी हुड़ा जी की बात किया रहे हैं मीटिंग की नोजून कि उसमें मोटीमो पस्तित था करीब सतर गोट-प्रविदायक सामिल हूए, एकस एमपी सामिल हूए, एकस तीन चार एकस पी-सी-सी प्रिज़न्ट भी सामिल थे और उसमें ग्यारा विदायक दो कहीं विदायक बाहर गुमनें के विए थे तो उनका मैसेद आ गा तो माईके माद्नम से सब को बता भी गाता, थ सुर्जेवाला, शेलिया, मिराण चौधरी, विष्णोई, वो कहीं पार्टी कारेकर में वैस्त है, ऐसा नहीं है, एक पूर स्यम मीटिंग बुला रहा है पार्टी की चिंतन मंतन की, और उस मीटिंग में पार्टी के प्रदेश अध्यष भी नहीं है, वो बारा जूं को दू बैठे लोगों को दिख रहा है, मगर आप लोग इसको स्विकार नहीं रहें, कि अब वक्त है कि सब एक जो फोकर काम करें, यदि आपको भारती जिन्ता पार्टी से सत्ता लेनी है, मगर आज तक आप पर यह तहीं नहीं हुआ कि छे परस में एक PCC प्रेजडेंट जो ब्ल पर सहमती बनती नहीं है, देखो मैं सपष्ट बात करना चाहूंगा, पार्टी की हेट की बात करना चाहूंगा, इसमें को दोरा नियाफ सच कहा रहे हैं, जिला स्थर पर, ब्लोग स्थर पर संगठन नहीं बना, जो बनना चाहिए ये भी हमारा कमी है, कमजोरी है, जहां त लेकिन अपना काम मैंने पहले भी आपको कह चुका हूं, अपने अपने काम पर लगे हुए हैं, पार्टी के लिए लगे हुए है, हाथ ही तो भगवान के हाथ है, जनता के हाथ में, लेकिन अपने कारियों पर कार्टी के लिए प्रियासों में लगे हुए हैं सभी, कोई कह लगा कोई लगा प्रिवार बड़ा होता है तो सब जिम्मेवारी लगजाती है तो अपनी जिम्मेवारी मैं अपनी जिम्मारी से कर रहा हूं वो अपनी जिम्मारी से कर रहे हैं वो अपने आदमी बुला रहे हैं अब सब पार्टी एक है शिर राहुल गांदी जी को देख र हम मंत्री बनेंगी